अगली खबर आ रहे हैं साजापुर से जहां कांकडी गाउं में एक युवक्त की सोते समय खेत बर हत्या कर दी गई है युवक्त रात को खेत पर फसलों को पानी देने के रिए गया हुआ था रात तीन बजे तक वे खेत पर काम कर रहा था सुबह पर जनों ने देखा तो पलक पर सब पड़ा मिला कांकडी गाउं निवासी दरबार सिंग पिता नागोर सिंग उम्र 35 साल की 15 भी घा जमीन गाउं से ही कुछ दूरी पर इस्थित है युवक ने खेत पर गेहुचने की फसल बो रखी है जिन्हें पानी देने के रिए रविवार की रात को घर से निकला और रात तीन बजे तक पानी देता रहा उसके बाद खेत पर उसकी हत्या कर दी गई युवक का सब पलक पर पड़ा हुआ था घटना की जानकारी लगते है डिसनल स्पीट टीएस बखेल पुलिस बल के साथ पहुचे और जाच पर ताल की गुदवाली पुलिस ने मर्ग कायम कर मामला जाच में लिया है मृतक की पहली पत्नी की मौत हो चुकी है और उसने दूसरी साधी की है पहली पत्नी का एक बेटा भी है पुलिस जाच में जुटी है कि इन कार्णों की चल दे युवक की हत्या की गई योग से किसी की दुस्मनी तो नहीं पुलिस सभी पहलों की जाच में जुटी हुई है लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करे 756683551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करे 07662 359974 पर या फिर संपर्क करे 860288599 पर